ये देखिए दोस्तों, अपने creditcard के पैसे को तुरंत बैंक में ट्रांसफर किया और मैं करता रहता हूँ, आप भी सीख लीजिए प्रोसेस पूरा। वैसे तो बहुत सारा प्लेटफॉर्म है, लेकिन मैंने ज़ीरो रुपीज़ में अपना पैसा ट्रांसफ़र किया creditcard से। तो आपके पास भी है creditcard और इस पैसे को आप बैंक में ट्रांसफ़र करना चाहते हो। आपने ढेर सारा वीडियो देख लिया, एक भी वीडियो में आपको लाइव अप्लाई करके नहीं दिखाया। मैं आपको बताऊंगा जीरो खर्चा करके, कोई भी फीस ना देके अपने creditcard के पैसे को तुरंत तुरंत सेकंड में ट्रांसफर कैसे करेंगे, पूरी जानकारी मैं आपको इसी वीडियो में दिया हूँ। तो वीडियो में लाइव अप्लाई करके दिखाया हूँ, ट्रांसफर करके दिखाया हूँ। यही वीडियो काफ़ी है आपको ये सीखने के लिए प्रोसेस।
दोस्तों अगर आप भी अपने creditcard के पैसे को बैंक खाते में ट्रांसफ़र करना चाहते हो, आज की वीडियो आपके लिए है। मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा कैसे एक भी रुपया फीस ना देके आप अपने creditcard के पैसे को बैंक अकाउंट में तुरंत ट्रांसफर कर ले सकते हैं। तो देर ना करते हुए मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, उससे पहले आप सभी से कुछ बात ही कर लेना है। देखिए यहाँ पर अपने मोबाइल से ही ट्रांसफर कर सकते हो। आज की डेट में बहुत सारा प्लेटफॉर्म है पैसा ट्रांसफर करने का, लेकिन सभी प्लेटफॉर्म में आपको पैसा या चार्जेस लेता है, फीस लेता है। तो मैं आपको आज की वीडियो में सिखाऊंगा कैसे आप अपने creditcard के पैसे को जो भी ट्रांसफर करेंगे उसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। वो मैं आपको पूरा प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा और सिखाऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को अगर पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके और नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि हमारे सभी वीडियो का अपडेट आपके पास जा सके। और इस वीडियो को प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा, दिल से लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पर चलिए वीडियो के में आगे बढ़ते हैं। कमेंट में कोई भी दिक्कत आपके साथ है, फिर भी प्रॉब्लम रह गया तो पूछ सकते हो कमेंट में, मैं रिप्लाई करूंगा।
तो दोस्तों ट्रांसफर करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। वैसे तो आप बहुत सारे प्लेटफॉर्म ऐसा है, लेकिन मैं जो प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा जहां से आपको कोई भी फीस नहीं देना पड़ेगा। और फीस, अ, आप कैसे यहां पर पूरा, अ, मुफ्त में लेंगे, आइए दिखाते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में चले जाना पड़ेगा। प्ले स्टोर में आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आसानी से इंस्टॉल कर ले सकते हो। तो एप्लीकेशंस की अगर रेटिंग की बात करें प्ले स्टोर पे तो एक करोड़ से ज़्यादा लोगों ने अभी इंस्टॉल कर लिया। 4.4 की यहाँ पर रेटिंग्स है और न, एकदम एक number top free house and home applications है। तो इसको ओपन कर लेना है हमें, ओपन कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर एप्लीकेशंस को ओपन कर लेने के साथ साथ यहाँ पर हमें चले आना है, पे ऑन क्रेडिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास ढेर सारा ऑप्शन आ रहा है, तो दोस्तों आपको चूज कर लेना है। देखिए हाउस रेंट, ऑफिस रेंट, ये सब सारा चीज आपको नहीं करना है। ये एप्लीकेशंस जो है आपको चूज करना है। एडुकेशन पेमेंट, अगर आप एडुकेशन पेमेंट में से ट्यूशन फीस या एडुकेशन फीस चूज करते हैं जिसमें आपको चार्जेस, अ, जो है वो रिवर्सेबल है, वो आपको यहाँ पर, अ, कैशबैक के फॉर्म में मिल जाएगा। तो एक भी रुपया दूसरे प्लेटफॉर्म से काफी बेटर है जो कि आपको मिल जाएगा। तो आपको चूज कर लेना है सिंपली यहाँ पर एजुकेशन फीस और ट्यूशन फीस में से, और यहाँ पर आपको अमाउंट दे देना है, जो भी अमाउंट आप ट्रांसफर करना चाहते हो। देखिए आप जितना भी अमाउंट ट्रांसफर करना चाहते हो यहाँ पर अमाउंट को टाइप कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद आपको आप अपने यूपीआई आईडी में भी ट्रांसफर कर सकते हैं, बैंक में भी कर सकते हैं ये, ठीक है। आप ट्यूशन फीस या एजुकेशन फीस ही चूज करना, ध्यान रखिए बात को। तो यहाँ पर यूपीआई आईडी दे दीजिए जिनके भी यूपीआई आईडी में पैसे को लेना चाहते हो, और बेनिफिशियरी नाम देके आपको यहाँ पर क्या करना है आगे मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही आप यूपीआई आईडी देंगे तो नाम ऑटोमेटिकली बैंकिंग नेम को कैच कर लेगा और फिर आपको यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका ना, नाम देना है और कोई भी इनवाइट कोड आपके पास है तो इसको आपको अप्लाई करना है। फिर आपको यहाँ पर पे पे क्लिक कर देना है। पे के ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको एक वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, enter beneficiary PAN, beneficiary full name as on PAN card, beneficiary date of birth. आपका पैन कार्ड, आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ देख के वेरीफाई करना है। देखिए यहाँ पर सिर्फ लिखा गया है verify beneficiary for safer and quicker payments. तो पैन वेरिफिकेशन हो जाने के बाद आपको यहाँ पर अपना क्रेडिट कार्ड का ये दे देना है, नंबर, एक्सपायरी, यहाँ पर card holder name, CVV code, फिर आपको यहाँ पर आगे बढ़ना है, ठीक है। तो ये सारा डिटेल्स को फिल कर देना है आपको। देखिए दोस्तों हमारा यहाँ पर पेमेंट हमने कार्ड नंबर देके कर दिया है। प्रोसेसिंग यहाँ पर मेरे आ, कार्ड में, जैसे कि हमने आईसीआईसीआई का डाला है तो मेरे पास ओटीपी आएगा और ओटीपी को देख के मुझे दे देना है। देखिए मेरे खाते में से कितना कटा जा रहा है, इक्कीस सौ अठारह रुपए। दो हजार रुपए लेना था, एक सौ अठारह रुपए का चार्जेस कट रहा है। लेकिन दोस्तों मुझे ये पैसा वापस मिल जाएगा, एक सौ अठारह रुपए का जो चार्जेस है ये मुझे वापस मिल जाएगा और ये दूसरे प्लेटफॉर्म से काफी बेटर चीज है। अगर दूसरे प्लेटफॉर्म में आपको चार सौ रुपए का चार्जेस लग जा रहा है दस हजार ट्रांजेक्शन करने में, तो वहां पर देखिए वो पैसा आपको वापस नहीं मिल रहा है, लेकिन ये कैशबैक कैशबैक की फॉर्म में आपको वापस दे रहा है। ये जो हाउसिंग कंपनी से हमने आपको ट्रांसफर करके दिखाया और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ओटीपी को एंटर कर देंगे, जो भी ओटीपी हमारे पास आया।
उसके बाद हमें क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। और देखिए आपके सामने लाइव में अपना creditcard के पैसे को ट्रांसफर करके दिखा रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हो रहा है पेमेंट और ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया, मेरे अकाउंट से पैसा कट गया। और ये जो एक सौ अठारह रुपए का चार्जेस मेरा एक्स्ट्रा कटा गया वो देखिए मुझे तुरंत मिल गया अपने इसमें एक सौ अठारह रुपए मैं आपको दिखा रहा हूँ, गो टू my transaction. और यहाँ पर देखिए इक्कीस सौ अठारह रुपए मैंने सेंड किया मेरे दूसरे किसी अकाउंट में, और यहाँ पर मुझे जो एक सौ अठारह रुपए का कैशबैक है, yes you have own cashback of one hundred eighteen rupees, तो ये मुझे मिल गया है। गो टू होम करेंगे और मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए हमने दो हजार रुपए ट्रांसफर किया और तुरंत इसका जो फीस था ये जीरो हो गया मेरा। नेक्स्ट जब भी मैं इसका ट्रांसफर करूंगा एक सौ अठारह रुपए को मैं यूज कर सकता हूं अपने रिवॉर्ड पॉइंट को। और देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूं, ये देखिए टोटल कैशबैक में मेरा एक सौ अठारह रुपए आ गया। अगर मैं इसको ये करूंगा नेक्स्ट जो भी ट्रांजैक्शन होगा, जब भी मुझे creditcard के पैसे को ट्रांसफर करना होगा, इसको मैं इजीली मार्ज कर ले सकता हूँ अपने फीस में से। तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो मैं आपको एप्लीकेशंस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो जो भी पैसा हमने ट्रांसफर किया अपने creditcard से, इसका लाइव प्रूफ देखिए दो हज़ार रुपये मेरे खाते में आ गया और इंस्टेंट आ जाता है। जैसे ही आप ट्रांसफर करते हो तुरंत आ जाता है। इसके लिए कोई भी टाइम एक्स्ट्रा नहीं लगता है, कहीं पर पेंडिंग पड़ा नहीं रहता है। आप तुरंत इमरजेंसी पे अपने creditcard के पैसे को निकाल सकते हो। ये रहा इसका प्रूफ, देखिए मैंने ट्रांसफ़र किया। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके
जाइए अपने creditcard के पैसे को ट्रांसफर करें। जाते जाते आपको कहना चाहता हूं, बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने पे ही आप, आप ट्रांसफर किया करें, क्योंकि आप ट्रांसफर करेंगे और वो पैसा सही से आप क्रेडिट कंपनी को, जो भी आपका creditcard का बैंक है उसको नहीं चुका पाएंगे तो आपके नाम पे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लग जाएगा, ठीक है, ईएमआई पे दोगे तो वो उससे बेटर है अभी डिसीजन लेके लेना है कि नहीं लेना है। देखो कितना इमरजेंसी है, कितना जरूरत है पैसा, तभी जाके आप ट्रांसफर किया करें, वरना ना किया करें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जुड़ जाइए और चलिए मिलते हैं अच्छे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।